नमस्कार, इस समय हम मौजूद हैं कुरुक्षेत्र के सेक्टर तेरह के अन्नपूर्णा रसोई में, जहां का नाम और स्वाद दोनों ही बहुत सुना है, लेकिन चखेंगे आज पहली बार। तो चलिए अन्नपूर्णा रसोई के अंदर चलकर देखते हैं आखिर क्या है अन्नपूर्णा रसोई के पीछे का सीक्रेट। कुरुक्षेत्र के सेक्टर तेरह में स्थित अन्नपूर्णा रसोई शुद्ध शाकाहारी और हाइजीनिक खाने का कुरुक्षेत्र में बेस्ट डेस्टिनेशन। बात यहाँ की दाल फ्राई की करें, दाल मखनी की, शाही पनीर की या फिर मिक्स वेजिटेबल की, हर सब्जी अपने अंदर समेटे है एक अलग ही स्वाद और एक अलग ही महक, जिस पर खींचे चले आते हैं खाने के शौकीन। कुरुक्षेत्र के सेक्टर तेरह की मार्केट में स्थित अन्नपूर्णा रसोई में क्वालिटी से कोई समझौता नहीं किया जाता, ऐसा हमने भी अनुभव किया। जब खाने की थाली आपको परोसी जाएगी तो उसकी सफाई, खाने की क्वालिटी देखकर आपकी भूख दोगुनी तो होगी ही। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसा है खाना अन्नपूर्णा रसोई सेक्टर तेरह कुरुक्षेत्र का। तो चलिए अब बात करते हैं अन्नपूर्णा रसोई के ऑनर अवनी गुप्ता जी से और उनसे ही जानते हैं कि वो इतना अच्छा टेस्ट कैसे क्रिएट कर पाते हैं और अपने कस्टमर्स को कैसे सेटिस्फाई करते हैं। सर, सबसे पहले B Positive News पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
स्वागत है मैडम आपका B Positive News का, जो यहाँ पर आए, आपने खाना खाया। सबसे पहले तो आप बताएं आपको कैसा लगा?
सर, वही मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अभी हमने आपका खाना टेस्ट किया और खाना वाकई लाजवाब था, ना उसमें ज़्यादा ऑयल था और ना ही ज़्यादा स्पाइसेस थे, तो इस तरह से आप कैसे टेस्ट मेंटेन कर पाते हैं?
मैडम, सबसे पहले तो होती है कच्चे माल की क्वालिटी। अगर आपका कच्चा माल अच्छा होगा तो उसमें क्वालिटी आपकी अपने आप ही बनकर आएगी। सेकंड डिपेंड करता है कि आपके पास कारीगर कैसे हैं। अगर हमारे कारीगर अच्छे होंगे, वर्कर अच्छे होंगे, सामान बनाने की हमारी सोच अच्छी होगी, हम चाहेंगे कि लोगों को अच्छा खाना मिले, तभी वो अच्छा बन पाता है। कई लोगों का क्या ध्यान रहता है कि हमें तो मार्जिन चाहिए, हमें प्रॉफिट चाहिए। सारी चीज़ ही प्रॉफिट नहीं होती। अगर आपकी सेल ज़्यादा होगी तो प्रॉफिट आपका नेचुरली अपने आप ज़्यादा बन जाएगा। तो लोगों का ध्यान रहता है कि हम सेल कम करें, प्रॉफिट ज़्यादा निकालें। हमारा ध्यान है कि हमारी सेल ज़्यादा हो, प्रॉफिट भले ही कम हो, तो नेचुरली हमारे पास प्रॉफिट अपने आप ही ज़्यादा आ जाता है, क्योंकि क्वालिटी हमने मेंटेन रखी है। आज हमारे को पाँच साल से ऊपर हो गए हैं इन लोगों को अन्नपूर्णा रसोई का स्वाद देते हुए। जो फर्स्ट डे से स्वाद दे रहे हैं हम, आज भी हमारा स्वाद वही मेंटेन है। इसका कारण यही है कि हमने जब कभी भी आज तक पैसे के पीछे नहीं भागे हैं, क्वालिटी की तरफ ही ध्यान रहता है।
अवनी जी, कोरोना के बाद अब धीरे धीरे सब कुछ अनलॉक होने लगा है, रीओपन होने लगा है, तो क्या अन्नपूर्णा रसोई भी एक बार फिर से शुरू हो चुकी है? क्या कुछ बताना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, अन्नपूर्णा रसोई ओपन है। अन्नपूर्णा रसोई कोरोना काल में भी ओपन रही है, क्योंकि हमने यहाँ पे कोरोना में जो कोरोना पीड़ित हैं उनके परिवारों के लिए पचास रुपये में थाली रखी थी और जो लोग असमर्थ थे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट भी खाना हमने यहाँ पे अवेलेबल रखा उनके लिए और दिया है हमने लोगों को खाना यहाँ पे। आज भी लोग हमारे से जो कोरोना पीड़ित हैं, आज भी खाना लेके जा रहे हैं। उसके बाद अब रूटीन में जैसे भी कोरोना के लोगों की गाइडलाइन सरकार की आई है तो सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक हम काम कर रहे हैं। आठ बजे तक सीटिंग है हमारे पास तो उसके बाद हम दस बजे तक पैकिंग दे सकते हैं, वो हम दे रहे हैं और लोग बिल्कुल स्वाद चख रहे हैं। आप कभी भी नाइट में भी आके देख सकते हैं, हमारे पास काफ़ी रश रहता है।
अवनी जी, एक आखिरी सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी कि अभी हमने जो चखा वो वाकई लाजवाब था और उसको टेस्ट करने के बाद लगता है कि अन्नपूर्णा रसोई की हर चीज़ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी, लेकिन फिर भी एक स्पेशलिटी होती है, खासियत होती है, तो अन्नपूर्णा रसोई की खासियत क्या है?
मैडम, वैसे तो हमारे यहाँ सब चीज़ स्पेशल बनती है। सबसे मेन बात यह है कि हमारे यहाँ पे जो खाना बनाया जाता है वो बिल्कुल फ्रेश होता है। जैसे आम रूटीन में कई होटल्स फ्रिज लगाए हुए हैं, हमारे यहाँ पे डीप फ्रिज यूज़ नहीं होते हैं। डीप फ्रिज अगर कोई है तो जैसे आइसक्रीम के लिए मजबूरी होती है, वो है। हमारे यहाँ पे फ्रिज में खाना नहीं रखा जाता, बिल्कुल फ्रेश खाना बनता है और सुबह अलग से खाना बनता है, दोपहर को अलग से, शाम को अलग से खाना बनता है। तो दोनों टाइम हमारे यहाँ पे फ्रेश खाना बनता है, इसी वजह से हमारी क्वालिटी मेंटेन रहती है। यही राज है, क्योंकि फ्रेश खाना अगर होगा तो आपको नेचुरली ही टेस्ट उसका ज़्यादा आएगा। अगर फ्रिज में रखा खाना हम एक दो दिन बाद आपको खिला रहे हैं तो दिक्कत आएगी। बाकी आप हमारी दाल मखनी, कढ़ाई पनीर वगैरह, पनीर की कोई भी आइटम, अब जो पनीर है हमारा, हम वो ब्रांडेड कंपनी का, लक्ष्य कंपनी का फुल क्रीम पनीर यूज़ करते हैं। दिखाओ एक पैकेट। हम फुल क्रीम पनीर यूज़ करते हैं, कोई भी क्वालिटी से समझौता नहीं है हमारे यहाँ। लोग जाते हैं रेस्टोरेंट में, कहते हैं कि हमें पनीर नहीं खाना, पनीर तो हम घर का खाते हैं। हम उनको कहते हैं कि आप एक बार हमारा पनीर खा के देखें, आपको मज़ा आएगा। मज़ा क्यों आएगा? क्योंकि अच्छी क्वालिटी का पनीर है, आपको अपने आप ही आनंद आएगा। ये देखिए, लक्ष्य कंपनी का फुल क्रीम यूज़ किया जाता है पनीर, प्रीमियम क्वालिटी है, इससे बढ़िया कंपनी बनाती ही नहीं है। तो ब्रांडेड चीज़ यूज़ की जाती है। मसाले जो हैं हमारे यहाँ एमडीएस के यूज़ किए जाते हैं। मतलब जो लोग घर में सामान लाने के टाइम सोचते हैं कि ये तो महंगा है, थोड़ा सस्ता ले लें, हमारे यहाँ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, हम बढ़िया से बढ़िया सामान लाते हैं।
मतलब घर जैसा टेस्ट अन्नपूर्णा रसोई में भी आपको मिलेगा?
बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा। हमारा रेस्टोरेंट मशहूर इसीलिए है कि हमारे यहाँ पे घर जैसा स्वाद मिलता है, क्योंकि ये आइटमें घरों में यूज़ की जाती हैं। जो ब्रांड है लोग घर में लाते हैं अपने, हम रेस्टोरेंट में भी वही ब्रांड यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए हमारे यहाँ पे घर जैसा स्वाद मिलता है। चूक ना जाना अन्नपूर्णा रसोई का खाना, एक बार खाओगे तो आप बार बार आओगे।
अवनी जी, B Positive News से बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपका।
अन्नपूर्णा रसोई पर खाना खाने आए लोग भी इसकी तारीफ करते नहीं थकते।
हाँ जी मैम, बहुत अच्छा खाना था। जैसा कि हम घर पे बनाते हैं वैसा ही हमको यहाँ पे खाना मिला है और हम हमेशा यहीं खाना खाने ही आते हैं क्योंकि यहाँ की क्वालिटी बहुत अच्छी है और काफ़ी दामों से बहुत सस्ता भी पड़ता है।
अन्नपूर्णा रसोई का जो खाना है वो घर जैसा स्वाद है। यहाँ पर जो खाना बनता है बड़े अच्छे तरीके से बनाया जाता है और इसमें जो नमक मिर्च है वो घर जैसा बिल्कुल लाइट होता है। मैं रूटीन में यहाँ पे आता हूँ और निरंतर से खाना खा रहा हूँ। बहुत अच्छा खाना है।
तो क्वालिटी और हाइजीनिक के बारे में मैं आपसे बात करूं कि किस तरह की स्वच्छता, क्या ध्यान रखा जाता है जो आपको पसंद आया अन्नपूर्णा रसोई?
यहाँ पर जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी क्वालिटी और सफाई की ओर से हम ध्यान रखें तो बहुत बढ़िया सफाई है। यहाँ पर जो खाना खा खाने के बाद जो है बिल्कुल भी जलन नहीं होती है।
तो चूक ना जाना अन्नपूर्णा रसोई का खाना खाना। जी हाँ, तो आप भी चूकिएगा मत और एक बार ज़रूर चखिएगा अन्नपूर्णा रसोई का स्वाद। जब आप आएंगे यहाँ पर और स्वाद चखेंगे अन्नपूर्णा रसोई का तो बार बार आपका जी चाहेगा कि आप अन्नपूर्णा रसोई का ही खाना खाएं। जी हाँ, तो आप भी पहुँचिएगा अन्नपूर्णा रसोई कुरुक्षेत्र सेक्टर तेरह।